मैं ये चाहता हूँ कि पानी की समस्याओं पे स्लम्स में राजकारण नहीं किया जाए। पानी पे राजकारण होना नहीं है। आदमी गुजरने के बाद भी हम उनको पानी पिलाते हैं। तो आप देखते हैं कि मैं अगर कोई किसी का कार्यकर्ता नहीं है तो अपना ओहदे का गलत इस्तेमाल करके उसको तकलीफ देते हैं ना। अगर मैं 1 किलोमीटर भाग सकता हूं तो आप 2 किलोमीटर भागो, लेकिन मेरे को इंजर्ड क्यों कर रहे हो? स्पोर्टिंगली जनता को चाहिए, हाँ आप भी दो हम भी देंगे। आप इलेक्टेड होंगे तो आप ज़्यादा दे सकते हो, हम कम देंगे, लेकिन देना सीखिए ना, छीनना मत सीखिए। तो आप भी देना सीखिए, हम भी देना सीखेंगे, हम दे रहे आप भी दे रहे, लेकिन क्वालिटी दो यार। सिर्फ दे दे रहे दे रहे दे रहे दे रहे नहीं, उसमें पानी आ रहा है क्या वो तो देखो।
तो स्वागत है toofan khabre में आप सभी का। और आज हमारे साथ Colaba क्षेत्र से डेप्यूटी प्रेसिडेंट हमारे साथ krishna pawle जी जुड़े हैं। तो सबसे पहला सवाल हम आपसे ये करने वाले हैं कि इस आपके क्षेत्र में आप किस तरह से काम करते हो आम जनता के लिए, वो पहले जनता को पता चले।
सबसे पहले नमस्कार सभी हमारे बंधुओं को, भगिनीन को। अभी हम काफ़ी सालों से समाज सेवा करते आए और हमारे वंदनीय हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे जी ने हम सभी को एक सीख दी है कि 80% समाज सेवा करो और 20% राजकारण करिए। तो वो सीख से हम सभी शिव सैनिक वो लोगों तक पहुंचते हैं, लोगों की समस्या हम सॉल्व करने का प्रयत्न करते हैं एंड सक्सेसफुली हम उसमें उनको योगदान दे देते हैं। अभी ऐसा है कि हमने गई काफ़ी सालों से, करीबन 8 से 10 सालों में हमने हज़ारों लोगों को पानी की सुविधा दी है, हमने फुटबॉल ग्राउंड्स बचाए हैं, डेवलपमेंट दी है, बैक गार्डन की बात कर रहे हैं।
ये आप बैक गार्डन की बात कर रहे हो,
फिर किसी सोसाइटी ने गार्डन्स एनक्रोच किया था, उसमें भी हम सब शिव सैनिकों ने प्रयत्न करके वो लोगों को या बच्चों को, अपन बोलते हैं ना ग्रीनरी, ग्रीन एटमॉस्फेयर चाहिए अपने को, तो ये सब चीज़ें हमने की है। जैसे जैसे समस्या दिखती है वो तरीके से हम करते हैं। और यूथ डेवलपमेंट में हमारा काफ़ी रहा है, बीच क्लीनिंग हमने किए हैं, तो ऐसे सब करते रहते हैं।
तो स्पेसिफिकली आप बोल रहे हो कि एनवायरनमेंट क्लीन पे काम करते हो, तो मुझे इसी से जुड़ के एक सवाल है कि स्लम एरिया में एनवायरनमेंट किस तरह से लगता है आपको, कि what are improvement कैसे होना चाहिए?
देखिए अभी ये तो बात आपने सही बोला है कि आज के तारीख में आप देखने जाओगे कि अपने को तो काफ़ी सभी को अवेयरनेस क्रिएट करना है कि अपने को अपना सराउंडिंग क्लीन रखना है। अभी हमारे शिव सैनिक जाते हैं स्वच्छ भारत अभियान का प्रयत्न करते हैं। जैसे हमने बीच क्लीनिंग किया, अवेयरनेस क्रिएट किया है लोगों में और काफ़ी हद तक थोड़ी सुधार भी आई है। लेकिन स्थानिक लोगों ने भी थोड़ा वो उस पर ध्यान रखेंगे तो अच्छी तरह से वो सुविधा उनको प्राप्त हो सकती है।
तो थोड़ा सा प्रश्न हट के पूछेंगे हम कि हम आते हैं मिडिल क्लास लोअर फैमिली से और हम बचपन से देखते आ रहे हैं कि जो हाई राइज societies और स्लम एरिया में डिस्क्रिमिनेशन होता है कहीं ना कहीं, वो आपको कितने हद तक लगता है?
हाँ, करते हैं या लेकिन हम नहीं करते हैं। उसका रीज़न भी मैं आपको बता दूंगा कि जब जब ओपन स्पेसेस बोलो या गार्डन्स बोलो, तभी वो एक हुआ करते थे कि ये इनका गार्डन है, XYZ garden, जैसे कि वो उनको बिलोंग करता है, नाम दिया जाता है। फिर तो हमने खुद वो इनिशिएटिव लेके उधर लिखा है कि ये BMC garden है, ये सिर्फ हाई राइज या ओनली हाई राइज नहीं वापर सकते हैं, ये हर कोई इंसान, मे बी सीनियर सिटीजन होए, यंगस्टर्स होए, कोई भी जाके उधर गार्डन की यूटिलाइज कर सकते हैं, भले वॉक के लिए कर सकते हैं, खेल कूद के लिए कर सकते हैं, झूला खेल सकते हैं, जो कुछ जाके शांति से बैठ भी सकते हैं। तो ये हमने किया है।
तो आगे का अगर हम बताएं कि आने वाले कॉर्पोरेट इलेक्शन के लिए किस तरह से आपकी योजना है या आने वाले preparation, what are you seeing?
नहीं, वो तो देखो हम तो रोज ही एक्टिव हैं, तो उसमें अलग से हमको कुछ करना नहीं है। हमने पानी की सुविधा लोगों को दी है, हम कॉरपोरेटर नहीं भी है तो भी हमने हज़ारों लोगों को सुविधा दी है पानी की। लेकिन मैं एक आपके चैनल के माध्यम से दो चीज़ कहना चाहूँगा। एक तो अभी आपने डिस्क्रिमिनेशन का बात किया था, वो मैं अभी उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि पानी की समस्याओं पे स्लम्स में राजकारण नहीं किया जाए। भगवान की देन है, जैसे अपन 5 एलिमेंट्स बोलते हैं, तो एक पानी उसमें आता है, अग्नि आता है, पानी आता है। तो पानी पे राजकारण होना नहीं है। आदमी गुजरने के बाद भी हम उनको पानी पिलाते हैं। लेकिन आप देखा जाएंगे, आप अगर स्लम से हो, आप जाते रहोगे स्लम्स में, तो आप देखते हैं कि मैं अगर कोई किसी का कार्यकर्ता नहीं है तो अपना ओहदे का गलत इस्तेमाल करके उसको तकलीफ देते हैं। तो समझो फॉर एग्जांपल हमारे पास पानी है, हम 100 घर को देते हैं, तो इसको तकलीफ दो तो ये 100 घर का आदमी मेरे कार्यकर्ता के पास चले जाएगा। तो ये राजकारण क्यों करते हैं? अगर हमने 100 को दिया है तो आप 1000 को दो, हमने 1000 को दिया है तो आप 10,000 को दो। आप दो ना, अगर मैं 1 किलोमीटर भाग सकता हूँ तो आप 2 किलोमीटर भागो, लेकिन मेरे को इंजर्ड क्यों कर रहे हो और आप 1 किलोमीटर ऐसे क्यों करते हो? आप अच्छी तरह से स्पोर्टिंगली जनता को चाहिए, हाँ आप भी दो हम भी देंगे, आप इलेक्टेड होंगे तो आप ज़्यादा दे सकते हो, हम कम देंगे, लेकिन देना सीखिए ना, छीनना मत सीखिए।
इसी से जुड़कर एक सवाल है, हमने भी दौरा किया काफ़ी स्लम एरिया में, हम ये देखते आ रहे हैं कि ना स्लम एरिया में हर घर के सामने हर अलग अलग नल पाया जाता है। तो वो क्या सोल्यूशन देखते हैं इस चीज़ का, क्योंकि अलग पार्टी का अलग नल है, लोगों को अलग अलग, एक ही घर है, एक ही परिवार है, पर उनको तीन नल लेना पड़ रहा है, तो what are the solutions for that?
See the solution, पहली बात तो आपने देखना चाहिए, बहुत अच्छा सवाल किया कि जिस किसी ने नल दिए हैं या पानी की सुविधा दी है, हमने भी दी है, काफ़ी लोगों ने दी है, हमने बोलते सिर्फ हमने किया है, लेकिन किसके पानी को, किसके नल को आज भी अच्छे फोर्स से पानी आता है वो इम्पोर्टेंट है, या पानी आता ही नहीं है। नल देने के लिए मैंने नल दे दिया, लेकिन पानी भी तो आना ज़रूरी है, तो ये भी आप थोड़ी जानकारी ले लीजिए। तो अगर जिसको नल को पानी नहीं आ रहा है तो हम विनंती करते हैं, भले वो आपके है नहीं है, हमारे है नहीं है, हाँ, तो भी आप पानी ज़रूर दीजिए। दूसरी बात यह है, आपने डिस्क्रिमिनेशन का बात किया था, high rise and see we do not work like that, हम वो तरीके से काम नहीं करते। अगर आपको पता है कि कोलाबा बैक गार्डन, आज आपको पता है उधर कैंपियन स्कूल है, Saint Ann school, Holy Name school, Fort Convent, ये सभी बच्चे उधर पीटी बोलो, फुटबॉल के लिए, सब चीज़ के लिए वो यूटिलाइज करते हैं। और जब भी उधर ऐसा तय किया गया था कि स्विमिंग पूल बनाया जाएगा, तो हमने एजिटेशन किया था, आप लोग अवेयर भी होंगे, हाँ, तो वो किया था। और वो हमारे युवा नेता आदित्य साहब जी ने वो मान्यता दी और वो फुटबॉल ग्राउंड घोषित किया। और आज भी उधर हर किसी का बच्चा उधर खेलता है, हाई राइज का भी खेलता है, स्लम्स का भी खेलता है। और तो ये हमने वो नहीं सोचा था तभी बचाने के लिए कि ये इसका ये हाई राइज का ही खेलेगा या ये ओपन स्पेस है, it is utilized by everybody and it should be utilized for everybody. ऐसे तरीके से हमने वो हम हर चीज़ देखते हैं।
एक थोड़ा सा फिर से हटके सवाल, it's like अभी हमारे इलाके में रूलिंग पार्टी है भाजपा, ओके, और उन्हीं के इलाके में अगर कुछ भी दिक्कत होती है तो वो ब्लेम अपोजिशन को नहीं करते, वही अपोजिशन का रोल निभाते हैं। तो व्हाट आप इस पर क्या बताना चाहोगे कि वेयर are oppositions और you are doing the same work for oppositions?
हम किसी को अपोजिशन में मानते नहीं है। जैसे मैंने पहले ही बोला, अगर हम 1 किलोमीटर, अगर वो 1 किलोमीटर भाग सकते हैं तो मैं सोचूंगा मैं 1.25 किलोमीटर कैसे भागूं, उसको इंजर्ड नहीं करूंगा। तो आप भी देना सीखिए, हम भी देना सीखेंगे, हम दे रहे हैं, आप भी दे रहे हैं, लेकिन क्वालिटी दो यार। सिर्फ दे दे रहे दे रहे दे रहे दे रहे नहीं, उसमें पानी आ रहा है क्या वो तो देखो। हाँ, अगर हम 10 दे रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि ये लाइफ टाइम आना चाहिए पानी। इसको दे के आप 100 लोग को दे के 10 को ही आ रहा है, 90 को नहीं आ रहा है, फिर बीएमसी को बेचारे को, कॉन्ट्रैक्टर को गाली मिलता है, बीएमसी ऑफिसर्स को गाली मिलता है, हमारे में अनबन। तो ये पानी वॉर जो है ये बंद होना चाहिए किधर तो भी।
तो आखिरी में पूछना चाहेंगे कि toofan khabre के जितने भी दर्शक हैं उन काफ़ी यूथ लोग हैं, तो what are your message for youth?
अभी यूथ लोग को तो ज़रूरी है because they are the future. आप लोग हमारे भविष्य है। आप लोग ने देखा रहेगा कि कोविड ने हम सबको क्या सिखाया है, ओवरनाइट ड्रास्टिक चेंजेस आ गए लाइफ में। तो आप लोग ज़्यादा में ज़्यादा खुद के पैर पे खड़ा रहना सीखिए। Do not be dependent on anybody. छोटा मोटा खुद का कुछ भी कर सकते हो तो ज़रूर करिए। और उसका वजह ऐसा है कि कोई भी हो, कल को उसका परिस्थिति क्या हो सकता है, वो आपको कुछ ये नौकरी से निकाल सकता है, कुछ भी। नौकरी भी करो और बिजनेस भी ऐसे करो अपने छोटे कि आप आपके बलबूते पे खड़े रह सकते हैं। In short, do not be dependent on anybody.
तो जैसे कि आपने देखा काफ़ी सब्जेक्ट पर हमने बात किया और ऐसे ही जानकारी हम देते रहेंगे और आपसे भी मिलते रहेंगे सर, अगर किसी भी चीज़ों के बारे में हमको जानना हो तो इसी तरह बने रहिए toofan khabre से।
Definitely.
अगर आपको पूरी तरह से जानकारी चाहिए और जल्द चाहिए तो www.toofankhabre.com पर जाइए, हमारी वेबसाइट है, अवेलेबल है Google play store पर हमारा एप्लीकेशन, उसे डाउनलोड कीजिए और बने रहिए ऐसे ही toofan khabre से। तो चलिए सर।